हेलो दोस्तों, तो आज हम आपको जैसलमेर दुर्ग के बारे में बताएंगे। जैसलमेर दुर्ग की क्या है खास बात, किसने करवाया इसका निर्माण और किस किस ने इसके निर्माण कार्य को पूर्ण करवाया, इस सारी जानकारी को हम आपके साथ शेयर करेंगे। इतिहास के बारे में भी जानेंगे, इसके निर्माण के बारे में भी जानेंगे। जैसलमेर किले का निर्माण ग्यारह सौ छप्पन में भाटी राजपूत राजा राव जैसल ने प्रारंभ करवाया था। उसके बाद इसको अंतिम रूप इनके ही उत्तराधिकारी शालिवाहन ने पूर्ण करवाया और इसको मूर्त रूप दिया। इस किले में बहुत से गेट बने हुए हैं, बहुत सी पॉल बनी हुई है जो अलग-अलग राजाओं द्वारा निर्माण करवाया गया और उनके नाम से ही इन पॉल का नाम रखा गया है। जैसे इस किले के मुख्य पॉल का नाम अखय पॉल है, जो महाराजा अखय सिंह ने इसका निर्माण करवाया। अब बात करते हैं कि इस किले की खूबसूरती कैसी है। ये किला पीले बलुआ पत्थर से बना हुआ है, जिसमें कहीं भी सीमेंट या गारे का इस्तेमाल नहीं किया गया। पत्थर पर पत्थर रखकर, जमाकर या उसमें खांचे डालकर इस किले का निर्माण किया गया। तो आप सोच सकते हैं कि इस किले को कितनी बारीकी से बनाया गया होगा। कहीं भी सीमेंट का उपयोग नहीं हुआ है, सूखी चुनाई करी गई है और आज तक ग्यारह सौ छप्पन से लेके आज दो हज़ार तक, हजार वर्ष, लगभग हजार वर्ष के बाद भी ये किला एकदम सुरक्षित देखने को हमें मिलता है। अब बात करते हैं कि इस किले की खूबसूरती कैसी है। ये किला स्वर्ण यानी कि पीले पत्थरों से बना है और जब सूर्य की किरणें इस किले पर पड़ती है तो वो सोने जैसी चमकती है, एक स्वर्ण सी आभा देती है, जिस कारण इस किले का नाम सोनार का किला या स्वर्ण किला के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं इसके इतिहास की, तो बारह सौ चौरानवे के आसपास भाटी साम्राज्य को अलाउद्दीन खिलजी द्वारा आठ से नौ साल तक घेराबंदी का सामना करना पड़ा था। उसके बाद पंद्रह सौ इक्यावन के आसपास रावल लूणकरण के शासन के दौरान किले पर फिर से एक बार अफगान शासक अमीर अली द्वारा आक्रमण किया गया था, जिसके बाद राजा लूणकरण को अपनी बेटी की शादी हुमायूं के बेटे अकबर से करवानी पड़ी थी, जिसके बाद इस किले पर आक्रमण होने से बच गया और किला सुरक्षित रख लिया गया। बात करते हैं जैसलमेर दुर्ग की, तो जैसलमेर किला यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में भी शामिल है। यह किला विश्व स्तर पर फेमस है, यूनेस्को की सूची में शामिल है, इसलिए ये किला और भी रोचक बन जाता है।
दरअसल इस किले के बहुत से गेट हैं और इसका जो मुख्य द्वार है उस द्वार का नाम अखे पॉल है, क्योंकि इसका निर्माण महारावल अखे सिंह ने करवाया था। तो इस तरह हमने इस किले में भ्रमण किया, इस किले के बारे में सोचा, जाना और समझा।